एक बार की बात है। कुशाल दो दिन अपने माँ बाप के साथ बिताने के बाद ट्रेन पकड़कर सीधा पुरानी दिल्ली रेलवे स्टेशन पर उतरता है। रात के करीब साढ़े ग्यारह बज चुके होते हैं। कुशाल को आसपास कोई भी ऑटो या टैक्सी नहीं दिखती।
ओफो, इतनी रात हो गई और यहाँ कोई ऑटो या टैक्सी भी नहीं दिख रही। हम्म।
कुशाल कैब बुक करने के लिए अपना फोन जेब से बाहर निकालता है तो फोन में बैटरी ही नहीं होती।
हे भगवान, अब इस बैटरी को भी अभी खत्म होना था। अब मैं क्या करूँ? हाँ, एक काम करता हूँ, यहाँ से चांदनी चौक मेट्रो स्टेशन तक पैदल चला जाता हूँ, फिर वहाँ से मुझे सीधा राजीव चौक तक की मेट्रो मिल जाएगी। हम्म।
कुशाल अपना बैग उठाकर पैदल ही चल पड़ता है। रास्ता बहुत ही सुनसान होता है और वहां एक भी आदमी नहीं दिख रहा होता। कुशाल जैसे तैसे चांदनी चौक मेट्रो स्टेशन तक पहुंचकर काउंटर पर टोकन लेने जाता है
भाई साहब, जरा एक राजीव चौक का टोकन देना।
ये लो टोकन और जल्दी जाओ वरना मेट्रो निकल जाएगी।
जी धन्यवाद।
और फिर जल्दी से नीचे प्लेटफॉर्म पर पहुंच जाता है। कुशाल मेट्रो आने का इंतजार कर ही रहा होता है कि वहां दूर उसे एक लड़की अकेली बैठी हुई दिखती है। उस लड़की के लंबे लंबे बाल होते हैं जिसकी वजह से उसकी शक्ल दिख नहीं पा रही होती। कुशाल उसके पास जाता है पर वो लड़की आगे पहुंच जाती है।
अभी तो वो लड़की इस चेयर पर बैठी थी, अचानक वहां कब चली गई? हं, शायद ये मेरा वहम होगा।
कुशाल फिर थोड़ा और आगे जाता है और उस लड़की से बोलता है।
हेलो, सुनिए।
लड़की अपने चेहरे से बाल हटाती है और कुशाल की तरफ मुस्कुराकर देखती है। कुशाल उसे देखते ही एक झटके से पीछे हो जाता है।
चुड़ैल!
कुशाल उस चुड़ैल को देखकर कांपने लगता है, पर तभी वहां पर मेट्रो आकर रुकती है और उसके दरवाजे खुल जाते हैं। कुशाल भागते हुए जल्दी से मेट्रो में घुस जाता है। पूरी मेट्रो लोगों से भरी हुई होती है। कुशाल को फिर एक खाली सीट दिखती है और वो जाकर उस पर बैठ जाता है और मेट्रो चल पड़ती है।
हे भगवान, आज तो वो चुड़ैल मुझे मार ही डालती। अच्छा हुआ टाइम पर मेट्रो आ गई, पर मेरा बैग, मेरा बैग तो वहीं छूट गया। हाँ, पर कोई नहीं, उस बैग में कुछ खास नहीं था। मेरा उस चुड़ैल से पीछा छूट गया, वही काफी है।
कुशाल की अचानक आंख लग जाती है और जब कुछ देर बाद उसकी आंख खुलती है तो मेट्रो बिल्कुल खाली होती है।
अरे अभी तो ये मेट्रो खचाखच भरी पड़ी थी और अचानक खाली हो गई, बड़ी अजीब बात है।
उसके बाद कुशाल झांक कर देखता है कि कौन सा मेट्रो स्टेशन आ गया, पर वो बोर्ड देखकर बड़ा ही हैरान हो जाता है क्योंकि बोर्ड पर चांदनी चौक लिखा होता है।
मैं तो चांदनी चौक मेट्रो स्टेशन से ही मेट्रो में बैठा था और करीब 10 मिनट मेट्रो चलने के बाद भी मेट्रो चांदनी चौक के मेट्रो स्टेशन पर ही है। पहले वो चुड़ैल, फिर मेट्रो से लोगों का अचानक गायब होना और फिर अब ये, आखिर ये सब क्या हो रहा है मेरे साथ?
कुशाल बहुत डर जाता है। उसे बिल्कुल समझ नहीं आ रहा होता कि वो मेट्रो से निकल जाए या उसी में बैठा रहे।
मुझे लगता है मुझे यहीं बैठे रहना चाहिए।
इस बार मैं सोऊँगा ही नहीं, फिर कुछ नहीं होगा।
कुशाल चुपचाप मेट्रो में बैठा रहता है। मेट्रो के दरवाजे बंद हो जाते हैं और मेट्रो एक बार फिर से चल पड़ती है। इस बार कुशाल की नज़र बस सामने होती है और वो बस अगले स्टेशन के आने का इंतज़ार करने लगता है। कुछ ही देर में दूसरा स्टेशन आ जाता है और मेट्रो की स्पीड कम हो जाती है। कुशाल झाँक कर मेट्रो स्टेशन का नाम देखने की कोशिश करता है, पर उसे नाम ठीक से दिखता नहीं है। फिर एक झटके से मेट्रो रुक जाती है और मेट्रो के दरवाजे खुल जाते हैं। कुशाल जल्दी से खड़ा होता है और मेट्रो स्टेशन का नाम देखता है, पर उसकी आँखें फटी की फटी रह जाती हैं, क्योंकि बोर्ड पर अभी भी चांदनी चौक ही लिखा होता है।
ये क्या हो रहा है? फिर से वही स्टेशन। आखिर बार बार मेट्रो इसी स्टेशन पर कैसे रुक सकती है?
आओ कुशाल, मेरे पास आकर बैठो।
कि कौन कौन है? कौन है यहाँ?
कुशाल देखता है कि वही मेट्रो के आखिरी डिब्बे में खड़ी उसे अपनी तरफ़ बुला रही है। आओ न मेरे पास, हम साथ में सफ़र करेंगे। <laughs> कुशाल जल्दी से मेट्रो के बाहर निकल जाता है और भागकर मेट्रो ड्राइवर का दरवाज़ा खटखटाता है। ड्राइविंग सीट पर वही चुड़ैल बैठी होती है और कुशाल की तरफ़ देखकर फिर से मुस्कुराने लगती है।
बचाओ बचाओ मुझे! ये चुड़ैल मुझे मार डालेगी। कोई मुझे इस चुड़ैल से बचाओ।
कुशाल चिल्लाता हुआ यहाँ से वहाँ भागने लगता है, पर वो जहाँ भी जाता चुड़ैल उसके सामने आकर खड़ी हो जाती और कुशाल उसे देखकर वापस नीचे प्लेटफॉर्म पर आ जाता है। वो पागलों की तरह चिल्लाने लगता है और वहीं प्लेटफॉर्म पर बैठकर रोने लगता है।
कोई मुझे इस चुड़ैल से बचाओ। ये मैं कहाँ आकर फंस गया हूँ? हे भगवान, मेरी मदद करो। मुझे इस चुड़ैल से बचाओ। मुझे अपने घर जाना है। मुझे मुझे अपने घर जाना है भगवान, अपने घर जाना है।
तुम कभी अपने घर नहीं जा पाओगे। मैं तुम्हें यहाँ से कहीं जाने नहीं दूँगी।
तुम क्यों मेरे पीछे पड़ी हो? मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है?
<laughs> तुम्हें यहाँ नहीं आना चाहिए था। चुड़ैल इतना बोलकर गायब हो जाती है। कुशाल अपने आप को उसी जगह पाता है जहाँ से वो मेट्रो में चढ़ा था। उसका बैग भी वहीं चेयर पर पड़ा हुआ होता है जहाँ उसने छोड़ा था। कुशाल अपने बैग के पास जाकर बैठ जाता है। कुशाल की नज़र फिर से उसी घड़ी पर पड़ती है जो प्लेटफॉर्म पर टंगी हुई होती है। कुशाल घड़ी में टाइम देखकर हैरान रह जाता है, क्योंकि उसमें अभी भी बारह ही बजे हुए होते हैं। कुशाल फिर अपने हाथ में बंधी घड़ी में देखता है तो उसमें तीन बजकर उनसठ मिनट हो रहे होते हैं।
मुझे यहाँ फंसे हुए इतनी देर हो गई है, मुझे पता कैसे नहीं चला। मुझे तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा। मैं पहले भी तो कितनी बार इस स्टेशन पर आया हूँ, पर ऐसा पहले कभी नहीं हुआ। पता नहीं मैं स्टेशन से कभी बाहर जा पाऊँगा या नहीं।
कुशाल वहाँ बैठा ये सब बातें सोच ही रहा होता है कि तभी वहाँ फिर से मेट्रो आकर रुकती है और उसके दरवाजे खुल जाते हैं। कुशाल अपना बैग उठाता है और मेट्रो में जाने लगता है, पर अचानक वो दरवाजे तक जाकर ही रुक जाता है।
नहीं नहीं, मैं इस मेट्रो में नहीं चढ़ूँगा, वरना मेरे साथ फिर से वही सब होगा। वो वो चुड़ैल मुझे पकड़ लेगी और मुझे कहीं नहीं जाने देगी। नहीं नहीं, मैं यहीं ठीक हूँ।
कुशाल वापस अपनी चेयर पर बैठने के लिए मुड़ता ही है कि अचानक पीछे से चार पांच लोगों का धक्का आता है जो मेट्रो में चढ़ रहे होते हैं।
क, क, कौन है? कौन हो तुम लोग?
अरे यार पागल है क्या? चल जल्दी अंदर चल, मुझे देर हो रही है।
कुशाल कुछ कर पाता उससे पहले ही भीड़ में चढ़ रहे लोगों का धक्का लगने से वो भी मेट्रो में घुस जाता है। कुशाल जैसे तैसे बाहर निकलने की कोशिश करता है, पर तब तक मेट्रो के दरवाजे बंद हो जाते हैं।
ये क्या हो गया? मैं फिर से इन भूतों के बीच इस मेट्रो में फंस गया। मैं क्या करूं? मैं क्या करूं? मैं कैसे निकलूं यहाँ से? अभी फिर से वो चुड़ैल आ जाएगी और मुझे पकड़ लेगी। हे भगवान, मैं क्या करूं? मैं कैसे बचूं?
कुशाल के कंधे पर एक लंबे बाल वाली लड़की हाथ रखती है। सुनिए, जरा साइड हो जाइए।
चुड़ैल, चुड़ैल, बचाओ मुझे, मुझे कोई इस चुड़ैल से बचाओ।
ओ हेलो, पागल पागल हो गए हो क्या? मैं तुमको चुड़ैल दिखाई देती हूँ? बदतमीज कहीं का। चलो हटो यहाँ से, मेरा स्टेशन आ गया।
है स्टेशन? क, क, कौन सा स्टेशन?
सामने लिखा हुआ है, तो अच्छा होगा खुद पढ़ लो और मुझे जाने दो। कुशाल सामने बोर्ड पर देखता है तो उस पर राजीव चौक लिखा होता है। कुशाल जल्दी से मेट्रो से बाहर निकल जाता है। प्लेटफॉर्म पर बहुत सारे लोग होते हैं। कुशाल की नजर फिर प्लेटफॉर्म पर टंगी घड़ी पर पड़ती है, जिसमें चार बजकर दस मिनट हो रहे होते हैं।
समझ नहीं आ रहा जो मैं देख रहा हूँ वो सच है या झूठ।
कुशाल को इतना डरा हुआ देखकर वहां सफाई करने वाला एक आदमी उसके पास आता है।
क्या हुआ भाई, तुम इतने डरे हुए क्यों लग रहे हो? तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना?
वो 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 चुड़ैल, चुड़ैल।
क्या क्या वो चुड़ैल तुम्हें भी दिखाई दी?
मुझे भी मतलब तुम तुम जानते हो उसके बारे में?
हाँ, मैं जानता हूँ।
वो वो क्यों मेरे पीछे पड़ी हुई थी?
हम्म, बस तुम्हारे ही नहीं, वो तो जाने कितने लोगों को ऐसे ही परेशान करती है। दरअसल एक रात एक लड़की यहाँ अपने पति के साथ आई थी। दोनों जब प्लेटफॉर्म पर खड़े मेट्रो का इंतजार कर रहे थे तो दोनों की जाने किस बात पर आपस में बहस हो गई। उन दोनों की लड़ाई इतनी बढ़ गई कि उस आदमी ने अपनी पत्नी को मेट्रो के आगे धक्का दे दिया और वो मर गई। उस आदमी को जेल हो गई और लड़की तब से चुड़ैल बनकर चांदनी चौक के मेट्रो स्टेशन पर घूम रही है। पर वो 12 बजे से लेकर 4 बजे तक ही यहाँ घूमती है। उसके बाद वो अपने आप चली जाती है। इसीलिए चांदनी चौक के मेट्रो स्टेशन के बाहर लिखा भी हुआ है कि 12 से 4 के बीच अंदर आना मना है।
वो मैं जल्दी में था, इसलिए मैंने देखा नहीं।
बस आगे से ध्यान रखना और रात को कभी उस स्टेशन से सफ़र मत करना।
नहीं नहीं, कभी नहीं।
कुशाल उसके बाद अपने घर चला जाता है और कभी रात को मेट्रो से सफ़र नहीं करता।